बीए के बाद टीचर बनने के लिए क्या करें? दोस्तों आज की वीडियो में लोग इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस मैं बता दूंगा कि अगर आपको टीचर बनना है, अगर आप बीए कर रहे हैं तो उसके बाद क्या प्रोसेस है, या फिर अगर आपने बीए कर लिया है, आप एमए कर रहे हैं तो क्या प्रोसेस है टीचर बनने का। ए टू जेड चीज़ बताऊंगा, आपको पूरा प्रोसेस समझाऊंगा। अगर आपको टीचर बनना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं Ayush arena यूट्यूब चैनल। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने सोचा है कि आप आगे पढ़ाई करके टीचिंग में अपना करियर बनाना चाहेंगे तो एक बहुत अच्छा करियर ऑप्शन हो सकता है। इस जॉब में आपको रिस्पेक्ट भी मिलती है और आपको सैलरी भी बहुत अच्छी मिलती है। बहुत सारे स्टूडेंट को ये कंफ्यूजन होती है कि टीचर बनने के लिए क्या करना पड़ेगा, टीचर बनने के लिए कौन सा कोर्स करना पड़ेगा और टीचर बनने के लिए कितने परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए, क्लास ट्वेल्व के बोर्ड एग्जाम में कितने परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए, ग्रेजुएशन में कितने परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए। ये सारे डाउट्स आपके इस वीडियो में दूर हो जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कितने परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए, उसके बाद हम लोग जानेंगे कि कौन सा कोर्स करना पड़ेगा और टीचर बनने के लिए क्या करना होगा। तो दोस्तों अगर हम लोग मार्क्स की बात करें कि ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में कितने परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपके मार्क्स थोड़े कम है, फिफ्टी परसेंट मार्क्स है या फिर उससे भी कम है, तो दोस्तों आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप आगे जाके टीचर बन सकते हैं। उसके बाद बारी आती है ग्रेजुएशन में कितने परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए। तो देखिए सभी स्टेट का अलग अलग है, किसी किसी स्टेट में ग्रेजुएशन में मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स का क्राइटेरिया रखा गया है और किसी किसी स्टेट में इस तरीके का कोई भी क्राइटेरिया नहीं है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात कि टीचर बनने के लिए कौन सा कोर्स करना पड़ेगा। तो देखिए अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया या फिर अभी आपका ग्रेजुएशन चल रहा है तो दोस्तों ग्रेजुएशन के बाद आपको बीएड का कोर्स करना पड़ेगा। अगर आप चाहे तो डीएलईडी भी कर सकते हैं, बीटीसी भी कर सकते हैं, लेकिन ये सारे कोर्स का सभी जगह मान्यता नहीं है। लेकिन बीएड एक ऐसा कोर्स है जिसके पूरे देश में, पूरे भारत में सभी जगह मान्यता है। अगर आप बीएड का कोर्स कर लेते हो तो आप जूनियर टीचर बन सकते हो, हायर सेकेंडरी के टीचर बन सकते हो और आगे पढ़ाई करने के बाद आप कॉलेज में लेक्चरर, प्रोफेसर भी बन सकते हो। तो बीएड बहुत अच्छा कोर्स है अगर जिसको टीचर बनना है। बीएड का कोर्स जो होता है वो दोस्तों दो साल का होता है, आप इसे कभी भी कर सकते हैं। आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली उसके बाद आप बीएड का कोर्स कर सकते हैं। अगर आपने पीजी कंप्लीट कर लिया यानी कि आपने एमए कंप्लीट कर लिया उसके बाद भी आप चाहे तो बीएड का कोर्स कर सकते हैं। अगर आपने चार साल पहले अपनी पढ़ाई छोड़ चुकी थी, अभी आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, तब भी आप बीएड का कोर्स कर सकते हैं। यानी कि बीएड का कोर्स करने के लिए किसी तरीके का कोई एज लिमिट नहीं है, आप कभी भी बीएड का कोर्स कर सकते हैं। अब बारी आती है कि बीएड का कोर्स कैसे करें। देखिए हर साल बीएड के कोर्स में एडमिशन के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होता है, उसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। अगर आप यूपी में है तो यूपी बीएड आता है, अलग अलग स्टेट में अलग अलग एडमिशन फॉर्म होता है, उसमें आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। एक निश्चित डेट को आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा।
एंट्रेंस एग्जाम में जो भी आपकी रैंक आएगी उस अकॉर्डिंग आपको कॉलेज मिलेगा। अगर आपकी रैंक बहुत अच्छी आती है तो दोस्तों आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा जो कि बहुत अच्छा है, और अगर आपकी रैंक थोड़ी कम आती है तो आपको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। इसीलिए दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बीएड का जब भी आपको एंट्रेंस एग्जाम दे तो उसके पहले एक बार अच्छी तरीके से तैयारी कर लें ताकि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। गवर्नमेंट कॉलेज से बीएड करने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आपको उसमें फ़ीस कम लेगी। अगर आप बीएड की फ़ीस जानना चाहते हैं तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया, आप वो वीडियो देख सकते हो, उसमें आपको आइडिया लग जाएगा। अगर आपने बीएड कंप्लीट कर लिया उसके बाद दोस्तों आपको टेट क्वालिफाई करना पड़ता है। टेट यानी कि teacher eligibility test. TET qualify करना कंपलसरी है, तभी आप आगे जाके टीचर बन सकते हैं। टेट दो तरीके का होता है, एक एस टेट होता है, एक सी टेट होता है। सी टेट यानी कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट और एस टेट यानी कि state wise teacher eligibility test. S TET कहने का मतलब कि सभी स्टेट में अलग अलग आता है, जैसे UP TET, Rajasthan TET, Bihar TET, Punjab TET. दोनों में फ़र्क ये होता है कि अगर आप किसी भी स्टेट का टेट क्वालिफाई करते हैं, यानी कि आपने यूपी टेट क्वालिफाई किया, आपने बिहार टेट क्वालिफाई किया, तो यूपी और बिहार में जो भी टीचर की वैकेंसी आएगी सिर्फ आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आपने सी टेट क्वालिफाई किया यानी कि सेंट्रल लेवल का जो टेस्ट है उसे क्वालिफाई किया, तो पूरे इंडिया में अगर किसी भी राज्य में टीचर की वैकेंसी आती है तो आप उसमें एलिजिबल हो, आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। आपने टेट क्वालिफाई कर लिया, उसके बाद जब भी टीचर की वैकेंसी है आप उसमें अप्लाई कीजिए। अगर आपका उसमें सिलेक्शन हो जाता है तो दोस्तों आप एक टीचर बन जाते हैं। ये पूरा प्रोसेस है। सबसे पहले अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कीजिए, उसके बाद बीएड का कोर्स कंप्लीट कीजिए, उसके बाद टेट क्वालिफाई कीजिए, उसके बाद दोस्तों जब भी टीचर की वैकेंसी है आप उसमें एलिजिबल है, आप उसमें अप्लाई कीजिए, आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आप एक टीचर बन सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि अब आपको ये समझ में आ गया कि टीचर बनने का पूरा प्रोसेस क्या है, बीए के बाद टीचर कैसे बने। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगी। और अगर आप चाहते हैं कि बीएड का जो क्वेश्चन पेपर होता है वो मैं आपको अवेलेबल करा दूं तो आप कमेंट करके बताइए कि बीएड क्वेश्चन पेपर, मैं कोशिश करूँगा कि आप सभी को क्वेश्चन पेपर अवेलेबल कराने की। और उसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।